आप सभी बच्चों को मेरे तरफ से ढेरों सारी शुभकामनाएँ। प्यारे बच्चों, आज हम लोग कक्षा दस का जो दूसरा चैप्टर है ममता, तो जो ममता के लेखक हैं जयशंकर प्रसाद जी, उनका जीवन परिचय पढ़ेंगे। और इसके पहले वीडियो में आप लोग आचार्य रामचंद्र शुक्ल का जीवन परिचय पढ़ चुके हैं। उसी वीडियो में बताया था कि आपके हाईस्कूल बोर्ड परीक्षा में तीन नंबर का जीवन परिचय आता है, जिसमें एक रचना भी पूछता है और उसमें नंबर डिवाइड रहता है, यानी कि एक रचना पर एक नंबर और इनके जीवन परिचय पर दो नंबर। अर्थात अगर आप दो पेज का जीवन परिचय लिखते हैं और रचना छोड़ देते हैं तो आपको दो ही नंबर मिलेगा, एक नंबर आपका कट जाएगा। इसलिए रचना पर विशेष फोकस कीजिएगा, क्योंकि एक शब्द लिखने पर एक नंबर आपको मिल जाएगा और दो पेज लिखेंगे तब आपको दो नंबर मिलेगा, या एक पेज लिखेंगे तो आपको दो नंबर मिलेगा। तो इस पर विशेष फोकस कीजिएगा रचना पर। तो आइए समय न लेते हुए ज़्यादा हम लोग इनके जीवन परिचय को देखते हैं, पढ़ते हैं। और मैं आपको बेहद ही शॉर्टकट तरीका मैं बता रहा हूँ जीवन परिचय याद करने का या एक शॉर्ट नोट बनाने का। तो शॉर्ट नोट अगर आप बना लेते हैं तो आप इसको बहुत ही अच्छे ढंग से याद भी कर सकते हैं। तो आइए देखिए, बॉक्स में जो दिया हुआ है यहाँ उन चीज़ों पर विशेष फोकस पहले करना चाहिए, क्योंकि यह जीवन परिचय लिखने में बहुत सहायक सिद्ध होता है। इनका जन्म दिया है अठारह सौ नवासी ईस्वी, मृत्यु उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी, जन्म स्थान काशी, पिता देवी प्रसाद, छायावादी युग के लेखक। तो ये जो इतना बिंदु है या इतना आपका वाक्य तैयार हो सकता है। कैसे, अभी मैं आपको जीवन परिचय लिखने का तरीका मैं बता रहा हूँ। यहाँ लिखा है, देखिए, जयशंकर प्रसाद का जन्म काशी के प्रसिद्ध वैश्य परिवार में सन अठारह सौ उन्यासी सॉरी नवासी ईस्वी में हुआ था। इनका परिवार सुंघनी साहू के नाम से प्रसिद्ध था। ये दो तीन चीज़ें आपको याद कर क्या क्या है, आप थोड़ा ध्यान दीजिएगा। सुंघनी साहू, इनके परिवार को सुंघनी साहू के नाम से जाना जाता था। काफ़ी याद करने वाला ये बिंदु है, इसको आप चाहें तो याद कर सकते हैं। वैश्य परिवार समझते हैं, जो बनियों का परिवार होता है, बनिया जो होते हैं, जो व्यवसायी वर्ग के होते हैं, तो वो होता है। फिर अठारह सौ नवासी ईस्वी आप इसको तैयार कर सकते हैं, तो इससे आपका एक दो वाक्य तैयार हो जाएगा। ठीक, इनके पिता का नाम देवी प्रसाद, जो साहित्य प्रेमी थे, आप इसको तैयार कर सकते हैं।
इस प्रकार प्रसाद जी को जन्म से साहित्यिक वातावरण प्राप्त हुआ, क्योंकि इनके पिताजी चूँकि खुद साहित्य प्रेमी थे तो ज़ाहिर सी बात है प्रसाद जी को भी साहित्यिक वातावरण मिला। और प्रसाद जी नौ वर्ष की आयु में ही एक कविता की रचना की, जिसे पढ़कर इनके पिताजी ने महान कवि बनने का आशीर्वाद दिया। देखिए, यह पॉइंट याद करने वाली चीज़ है कि कितने वर्ष की उम्र में ये अपनी पहली कविता लिखी, तो नौ वर्ष की उम्र में। और यही कविता पढ़ करके इनके पिताजी को इन, इनके पिताजी इनको आशीर्वाद दिए महान कवि बनने का। ठीक, अब आगे देखिए, प्रसाद जी बाल्यावस्था में ही अपने माता पिता के साथ देश विदेश तीर्थ यात्राओं पर यात्रा की। मतलब ये कि अपने माता पिता के साथ जो है कि विभिन्न तीर्थ यात्राओं की यात्रा किए और कुछ समय बाद इनके माता पिता की मृत्यु हो गई। शिक्षा दीक्षा का प्रबंध इनके बड़े भाई श्री शंभुनाथ जी ने किया। ये मुख्य मुख्य बात आप इसको ध्यान देंगे। इनका सर्वप्रथम इनका नाम क्वींस कॉलेज में लिखवाया गया, किंतु वहाँ इनका मन नहीं लगा और घर पर योग्य शिक्षकों से अंग्रेजी और संस्कृत का अध्ययन क्या करने लगे, अध्ययन करने लगे। ठीक है, यहाँ है अध्ययन करने लगे। और सत्रह वर्ष की उम्र के थे तभी इनके बड़े भाई शंभुनाथ जी की भी मृत्यु हो गई। फिर उसके बाद से यहाँ क्या है, इन्होंने तीन शादियाँ की, क्योंकि क्योंकि तीनों पत्नियाँ असमय मृत्यु हो गई। क्योंकि एक पत्नी की मृत्यु फिर दूसरी से की दूसरी की मृत्यु तीसरी, यानी कि तीनों पत्नियों के असमय ही क्या हो गया, मृत्यु हो गया। इसी बीच इनके छोटे भाई की भी मृत्यु हो गई। मतलब इनके घर में देखिए मृत्यु का सिलसिला किस तरह से चलता रहा। बाल्यावस्था में इनके माता पिता का देहांत हो गया, फिर इनके बड़े भाई शंभुनाथ जी इनके शिक्षा का प्रबंध किया, फिर कुछ जब सत्रह वर्ष के थे तभी शंभुनाथ जी का मृत्यु हो गई। फिर इन्होंने तीन शादियाँ की, तीन शादी मतलब इकट्ठे तीन शादी नहीं की, पहले शादी की किए फिर वो पत्नी मरी, दूसरी शादी की फिर वो पत्नी मर गई, तीसरी शादी की फिर वो भी मर गई। फिर उसके बाद से इनके छोटे भाई की मृत्यु हो गई। मतलब कितना विषम परिस्थितियों से इन्होंने जूझा है और अपने आप को प्रूफ किया है, अपने आप को सिद्ध किया है कि आदमी अगर कितना हो विषम परिस्थिति हो और धैर्य के साथ उस परिस्थितियों का मुकाबला कर लिया तो एक प्रतिमान स्थापित कर सकता है, इतिहास रच सकता है। आगे लिखा है, इन असामयिक मौतों ने, मौतों से ये अंदर अंदर टूट गए। संघर्ष और चिंताओं ने स्वास्थ्य को बहुत हानि पहुंचाई। क्षय रोग से पीड़ित होने के कारण ये उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में इनका निधन हो गया। क्योंकि इतना कुछ झंझावातों को झेलते हुए, इतनी मौतों को मतलब देख करके ये टूट चुके थे, लेकिन उसके बावजूद भी हिंदी साहित्य में मतलब वो चीज़ दे गए जो कि अविस्मरणीय रहेंगी हमेशा हमेशा के लिए। ये इनकी जो लेखनी है यह बिल्कुल अमर बन गई है और इनकी रचनाएँ जो हैं, जब तक हिंदी जीवित रहेगा तब तक इनकी रचनाएँ भी जीवित रहेंगी। तो ये मुख्य बातें हैं, ठीक है। आगे है अगले पैराग्राफ में देखिए, प्रसाद जी ने विषम परिस्थितियों में भी अपने धैर्य को बनाए रखा, अपने स्वाध्याय कभी नहीं छोड़ा, मतलब जो पढ़ना लिखना ये छोड़े नहीं, और घर पर ही विभिन्न प्रकार के वेद, पुराण, इतिहास, दर्शन, अंग्रेजी, फारसी का अध्ययन किए। फिर इन्होंने भारत के उज्जवल अतीत को अपनी रचनाओं में चित्रित किया। मतलब इनकी जो अधिकांश रचनाएं थीं वह ऐतिहासिक रही, क्योंकि इतिहास का इन्होंने अध्ययन किया है, ठीक है। तो और इनका संपूर्ण जीवन माँ भारती की आराधना में समर्पित हो गया। मतलब यह है कि यह यह पूरा का पूरा इनका जीवन जो है कि माँ भारती मतलब सरस्वती की आराधना में व्यतीत हो गया, समर्पित हो गया। अर्थात ये कि मतलब बहुत अधिक साहित्य का सृजन किया, मतलब सरस्वती की आराधना की इन्होंने। और प्रसाद जी बहुमुखी प्रतिभा के धनी थे। ये महान सफल, महान कवि, सफल नाटककार, कुशल कहानीकार, मतलब ये कई विधाओं में इनकी लेखनी चली, क्योंकि ये कवि भी थे, नाटककार भी थे, उपन्यासकार भी थे और कहानीकार भी थे, निबंधकार भी थे। तो इतना कुछ आप जीवन परिचय में तैयार कर लेंगे, मोटी मोटी बात है। अब देखिए मैं आपको व्यवहारिक जीवन परिचय में बता रहा हूँ जल्दी जल्दी। आप यहाँ जो बातें जो आप यहाँ मैं बताया हूँ, फोकस किया हूँ, आप इसको तैयार कर लीजिए। अब कैसे आप लिख सकते हैं देखिए, जन्म आप याद कर लिए कि अठारह सौ नवासी ईस्वी, तो सीधे लिख सकते हैं कि हिंदी के महान साहित्यकार, आप अपनी भाषा शैली बनाकर लिख सकते हैं, हिंदी के महान साहित्यकार, कथाकार, कहानीकार, नाटककार, उपन्यासकार, ये सब लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। जयशंकर प्रसाद का जन्म अठारह सौ नवासी ईस्वी को हुआ था। अब आपको एक बात याद रखना पड़ेगा, इसके पहले मैं फोकस कराया हूँ कि वैश्य परिवार में हुआ था, ठीक है ना, और ये वाराणसी में हुआ था। यहाँ काशी, वाराणसी मतलब वाराणसी लिख सकते हैं, फिर काशी तो है ही, तो काशी में हुआ था। कब हुआ था? अठारह सौ नवासी ईस्वी को हुआ था। तो ये पूरा एक वाक्य आप लिख सकते हैं कि हिंदी के महान साहित्यकार जयशंकर प्रसाद का जन्म काशी में अठारह सौ नवासी ईस्वी को हुआ था। इनके परिवार को सुगनी साहू के नाम से जाना जाता था। और प्रसाद जी के अब यहाँ मृत्यु जो दिया है, तो ऐसा नहीं कि लिखते समय आप सीधे लिख दीजिए कि इनका जन्म फला तारीख को हुआ था या फला सन में हुआ था, उनकी मृत्यु फला को हो गई थी, नहीं, ये पूरा जीवन परिचय लिखने के बाद अंत में इनका मृत्यु लिखा जाता है। ये ध्यान रखेंगे, वो गलती नहीं करेंगे कि जन्म तुरंत इसका मृत्यु लिख देंगे, ऐसा नहीं करेंगे, ठीक है। दो तीन बातें लिख लेंगे कि इनके पिताजी क्या थे, तो एक साहित्यकार थे, ठीक है ना। नाम क्या था, देवी प्रसाद था। कितने वर्ष की उम्र में इन्होंने ये पुस्तक की रचना की, सॉरी कविता की रचना की, तो नौ वर्ष की उम्र में। ये सब मोटी मोटी बातें आप याद करके फिर आप अपने भाषा शैली में लिख सकते हैं कि अपने माता पिता के साथ बाल्यावस्था में ही बहुत से देशों, देश विदेश का यात्रा के, देश के कोने कोने तक का यात्रा किए और असमय इनके माता पिता का निधन हो गया। फिर बाद में इनके भाई, मैं बताया कि शंभूनाथ जी याद कर लेंगे, इनके बड़े भाई शंभूनाथ जी इनके पढ़ने लिखने का प्रबंध किए। अगर क्वींस कॉलेज में एडमिशन की बात अगर नहीं दिमाग में आती तो छोड़ दीजिए, कोई दिक्कत नहीं। फिर आप लिख सकते हैं कि सत्रह वर्ष की उम्र में, यहाँ ये चीज़ ज़रूर लिखेंगे, ये सब नोट करने वाली चीज़ है। सत्रह वर्ष की उम्र में इनके बड़े भाई शंभूनाथ जी की मृत्यु हो गई। फिर बाद में इनकी शादियाँ हुई, पहली शादी हुई फिर वह पत्नी मर गई, दूसरी शादी फिर वही पत्नी मर गई, तो फिर तीसरी शादी की, इस तरह से इनकी तीन शादियाँ हुई और तीनों पत्नियाँ, पत्नियों का समय ही मृत्यु हो गई। फिर इनके छोटे भाई की मृत्यु हो गई। इस तरह से यह मतलब विषम परिस्थितियों से संघर्ष करते हुए ये इनका जीवन बिल्कुल क्षीण हो चुका था और अंत में क्षय रोग से पीड़ित हो चुके थे और सन उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में इनका निधन हो गया। ये इतना आपका जीवन परिचय होगा, ठीक है। अब इसके बाद से अब लास्ट में बाकी कुछ नहीं करना है, बस इनका एक रचना, बस आप एक ऐसे हेडिंग लिख देंगे रचना, और रचना में कोई भी एक रचना, मान लीजिए कामायनी काफ़ी आसान है, याद करने लायक है, तो कामायनी आप लिख दीजिए। बस सिर्फ कामायनी लिखते ही आपको एक नंबर मिल जाएगा। आज जितना मैं बताया उतना में लिखेंगे तब आपको दो नंबर मिलेगा। तो इस तरह से इतना ही आपको तैयार करना है। बाकी ये जो चीज़ें हैं, इनके कौन-कौन से नाटक हैं, कौन-कौन से कहानी संग्रह हैं, कौन-कौन से काव्य हैं, उपन्यास कौन-कौन से हैं, निबंध संग्रह कौन-कौन है, ये जानकारी के लिए, याद करने के लिए आप लिख सकते हैं, अपने जानकारी के लिए आप रख सकते हैं। नहीं तो परीक्षा में इसको पूरा लिखने की कोई ज़रूरत नहीं, सिर्फ एक रचना पूछता है तो सिर्फ एक रचना लिखिए, आप बहुत कर रहे हैं तो दो लिख दीजिए, लेकिन उससे ज़्यादा नहीं लिखना चाहिए। रचना में देखिए कामायनी है, झरना है, लहर है, आंसू है, प्रतिध्वनि एक कहानी है, फिर छाया, इंद्रजाल, आकाशदीप, फिर इनके कुछ नाटक हैं, चंद्रगुप्त, स्कंदगुप्त। यानी रचना में आप कुछ भी लिख सकते हैं, चाहे एक नाटक लिख दीजिए, चाहे एक कहानी लिख दीजिए, चाहे एक काव्य लिख दीजिए, चाहे एक उपन्यास लिख दीजिए, सब कोई दिक्कत नहीं है। कोई भी एक, इसमें से कोई भी एक आप लिख दीजिए, आपका काम खत्म, ठीक है। तो इसलिए आशा है कि बहुत ही शॉर्टकट तरीके से मैं आपको बताया हूँ कि कैसे जीवन परिचय याद किया जा सकता है और कैसे नंबर लिया जा सकता है। रचना जरूर लिखेंगे, मैं ज़रूर बता दे रहा हूँ, क्योंकि एक शब्द आपको एक नंबर दिलवाएगा परीक्षा में, इसलिए इस पर विशेष फोकस करेंगे। आशा वीडियो आपको अच्छा लगा होगा।
और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहीं से आपको पूरा का पूरा वीडियो ए टू जेड सारा वीडियो व्याकरण से लेकर के शब्द रूप, धातु रूप सब कुछ मैं यहीं से पढ़ा दिया हूँ और आप यहाँ से परीक्षा की बेहतर ढंग से तैयारी कर सकते हैं। आप सभी को एक बार पुनः बहुत बहुत धन्यवाद।